तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है फिर से एक शानदार वीडियो में। दोस्तों हम बात करने वाले हैं PRL की तरफ से जो वैकेंसी निकलकर सामने आई है। हाँ दोस्तों, PRL यानी कि फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी की तरफ से एक वैकेंसी निकल कर सामने आई है। तो क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए आपको वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। दोस्तों इसकी एज लिमिट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, पे स्केल क्या होने वाला है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि जब भी हम इस तरह के नए नए वैकेंसी के बारे में अपडेट दें सबसे पहले जो है नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों PRL यानी कि फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी की तरफ से एक वैकेंसी निकल के आई है जो दो प्रकार के पदों के लिए है। पहला पद है असिस्टेंट का और दूसरा पद है Junior Personal Assistant का। तो इसके जो स्टार्टिंग डेट से जो अप्लाई करने का स्टार्ट डेट है वो 9/3/2024 से आपका एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो गया है। आप अप्लाई कर सकते हैं 31/3/2024 तक शाम के 5 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और एग्जामिनेशन फीस जो होगा online आपको देना होगा, वो आपको 31/3/2024 तक देना है। दोस्तों इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी जो रखा है फाइव हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एससी एसटी कैंडिडेट सभी के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ का एप्लीकेशन फ़ी आपको देना होगा। और फर्स्ट स्टेज का एग्ज़ाम देने के बाद आपको ये फी जो है रिफंडेबल होगा। जो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को चार सौ रुपये रिफंड होंगे और एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट को पाँच सौ रुपये का रिफंडेबल जो है पेमेंट मिलने वाला है। दोस्तों इसकी एज लिमिट के बारे में बात करें तो मिनिमम एज इसका 18 वर्ष रखा गया है और मैक्सिमम एज आपको 28 वर्ष देखने को मिलेगा। और PRL के अनुसार जो एज लिमिट में है एस सी, एस टी और ओबीसी को कुछ छूट भी मिले हैं, एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। तो दोस्तों बात कर ले इसके पोस्ट और जो है इसमें कितने पोस्ट है, असिस्टेंट पोस्ट के लिए कितने पद है और जूनियर असिस्टेंट के लिए कितने पद हैं। और इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो असिस्टेंट जो पोस्ट है उसके लिए 10 है और इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको बैचलर डिग्री होना चाहिए जिसमें आपको 60% मार्क्स होने चाहिए। दूसरा जो है Junior Personal Assistant, इसके लिए 6 पोस्ट हैं, इसमें भी आपको बैचलर डिग्री होना चाहिए 60% मार्क्स के साथ और आपको टाइपिंग आनी चाहिए, स्टेनोग्राफर वाला टाइपिंग चाहिए आपको 60 वर्ड में पर मिनट। तो दोस्तों ये है जानकारी। और इसके एग्जाम डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करें तो ये आपका एग्जाम डिस्ट्रिक्ट जो होने वाला है वो लखनऊ में होगा, दिल्ली में होगा, अहमदाबाद, बेंगलोर, चंडीगढ़, हैदराबाद, कोलकाता, शिलोंग, तिरुवनंतपुरम एंड उदयपुर होगा। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। आपको 16 पोस्ट पर PRL के तरफ से जो वैकेंसी निकल के आई है, तो आप इसको देर ना कीजिए। अगर आप जो इच्छुक हैं इस form के लिए तो आप इसको भर सकते हैं। दोस्तों इसको, इस form को भरने के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना होगा। PRL का ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर 3 डॉट्स जो दिखाई दे रही है इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके आपको अपॉर्चुनिटी पर क्लिक करना होगा और अपॉर्चुनिटी के बाद आपको यहाँ पे जॉब वैकेंसी दिखाई दे रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। आप इस क्लिक, क्लिक करते ही आपको फर्स्ट नंबर पर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार चौबीस, advertisement for the recruitment of assistant and junior personal assistant at PRL Ahmedabad के लिए। तो आपको इस, इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके आपको सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी कि यहाँ पदों की संख्या कितनी है और किस पद पर आपको किस तरह का क्वालिफिकेशन जो है चाहिए। दोस्तों यहाँ पर रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट दो तरह की एग्ज़ाम जो है आपको देना होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन जो है पक्का हो जाएगा। दोस्तों आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आसानी से देख सकते हैं। बहुत ही छोटा सा नोटिफिकेशन है और हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको किस तरह का परेशानी नहीं होगा देखने में। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस जानकारी को प्राप्त कर सके। और ऐसे ही नए नए जॉब्स के बारे में, वैकेंसी के बारे में, government job और प्राइवेट जॉब्स के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लिए ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो डालें सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।